हेलो एवरीवन, मैं नीरज शर्मा आप सभी का Job Junction में स्वागत करता हूं। अगर मैं आपसे एक सवाल करूं कि क्या आपका एक सपना है कि आप यहां पर अपना career बनाना चाहते हैं, जी हां, Accenture में आप अपना career बनाना चाहते हैं, तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। इस वीडियो में हम लोग पता करने वाले हैं कि आखिर इसमें कौन से पोस्ट आए हुए हैं, क्या इसके लिए क्वालिफिकेशन रखा गया है, किस तरीके से आप यहाँ पर सेलेक्ट हो सकते हैं, ये सारी डिटेल हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए ताकि जब भी हम ऐसे वीडियोस लेकर आए तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए देखते हैं कि किस तरीके से आप अपना career Accenture में बना सकते हैं। सो, यहाँ पे जो पोस्ट है उसका नाम है एसोसिएट, और ये एसोसिएट पोस्ट जो है बिजनेस डेवलपमेंट प्रोसेस है उस डिपार्टमेंट में आया हुआ है। तो यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन रखा गया है बी और B.Tech होना चाहिए आपका, computer science engineering, triple E, या अगर आपने ईसीई में अपना इंजीनियरिंग कंप्लीट किया हुआ है तो आप इसके लिए एप्लीकेबल है। लेकिन आपको थोड़ा सा एक छोटा सा क्राइटेरिया है उसे आपको पास करना जरूरी है, और वो ये है कि आपके 60% मार्क्स एटलीस्ट आने चाहिए। इसके साथ साथ आपके अंदर जो अदर स्किल्स की मैं बात करूं तो सबसे पहले हम सॉफ्ट स्किल्स पे आते हैं। तो सॉफ्ट स्किल्स में आपके अंदर लीडरशिप क्वालिटी होनी चाहिए, कम्युनिकेशन स्किल आपका बहुत अच्छा होना चाहिए। इसके साथ साथ टीम प्लेयर, आपको एक टीम प्लेयर होना चाहिए, इसका मतलब टीम में वर्क करने भी आना चाहिए, और इसके अलावा आपको जो है इंडिविजुअल वर्क करना भी आना चाहिए। अब यहाँ पर सवाल ये आता है कि आप जो है कौन होंगे, मतलब it means इसमें क्या सिर्फ फ्रेशर कैंडिडेट ही अप्लाई करेंगे या एक्सपीरियंस। तो मैं बता देता हूं कि इसमें फ्रेशर के साथ साथ जिन्होंने एक साल का एक्सपीरियंस है, बस एक साल, उससे ज्यादा वाले नहीं, सिर्फ एक साल जो जिनके पास एक्सपीरियंस है वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, नहीं तो सभी के सभी फ्रेशर कैंडिडेट ही इसमें अप्लाई करेंगे। अब बात करते हैं कि आप इसमें अप्लाई कैसे करेंगे। तो अप्लाई करने का तरीका ऑनलाइन मोड है, जिसका लिंक आपको इसका ऑफिशियल वेबसाइट के साथ साथ हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट एरिया पर भी मिल जाएगा। और यहाँ पर जैसे ही आप अप्लाई करेंगे वहीं से आपका सिलेक्शन प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। और सबसे पहला स्टेप होगा आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। शॉर्टलिस्ट करने के बाद एक इंटरव्यू राउंड होगा और इंटरव्यू के बेस पर आपका सिलेक्शन यहाँ पर कर दिया जाएगा। जैसे ही आपका सिलेक्शन होगा तो आपका जो पोस्टिंग होगा वो हैदराबाद में होगा और वहां पर आपको जो सैलरी प्रोवाइड किया जाएगा वो बेस्ट इंडस्ट्री होगा। इसके साथ साथ आपको एकोमोडेशन और हेल्थ बेनिफिट, बेनिफिट भी आपको साथ ही साथ प्रोवाइड किया जाएगा। तो बिल्कुल देखिए इसे, अगर आप इन पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं तो जरूर अप्लाई कीजिए और ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस को पाने के लिए साथ ही साथ हमारे चैनल को फॉलो भी करते रहिए। और अगर आप चाहते हैं कि आपसे कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना हो, कोई भी वीडियो मिस ना हो, तो हमारे टेलीग्राम चैनल को भी फॉलो कीजिए, same name with same logo. Thank you.